एक बेहद अहम खबर मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। कोरोना के बारे में अब तक ये बात कही जा रही थी कि ये हवा से नहीं फैलता, सिर्फ ड्रॉपलेट से, यानी प्रैक्टिकली किसी के संपर्क में आने, उसके मुंह से निकले छींकने खांसने से निकले हुए ड्रॉपलेट से या बूंदों से ही फैल सकता है। लेकिन अब विशेषज्ञों ने, विश्व के कुछ चुनिंदा देशों के विशेषज्ञों ने एक रिपोर्ट तैयार की है जहां ये दावा किया गया है कि ये हवा से फैलता है, तो सावधान हो जाइए। उन्होंने रीजंस दिए हैं कैसे ये हवा से फैलता है और रीज़न काफ़ी पुख्ता दिखाई पड़ते हैं, सुनाई पड़ते हैं। अगर ये सही साबित हुआ तो आपको घर में मास्क लगाकर चलना होगा, सारे नियम, सारे कायदे, सारी चीज़ें जो है बदल जाएंगी। तो मैं आपको बता दूं, भारत में दो लाख से ज़्यादा केसेस हो गए हैं। मेडिकल जर्नल द लैंसेट ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया है कि कोरोना वायरस का ट्रांसमिशन हवा के रास्ते हो रहा है और इंग्लैंड, अमेरिका और कनाडा के छह स्पेशलिस्ट ने इस रिपोर्ट को तैयार किया है। इन एक्सपर्ट्स का कहना, कहना है कि हवा के जरिए वायरस नहीं फैलता, ये साबित करने के लिए पर्याप्त सबूत नहीं है हमारे पास। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि वायरस हवा के रास्ते से फैल रहा है। इसके दस कारण बताए गए हैं, मैं आपको बताती हूँ क्या है वो दस कारण। तो पहला कारण है कि जो ये सार्स ऑफ टू के वायरस हैं, ये इसके जो सुपर स्पीडी इवेंट्स हैं वो उस शुरुआती वाहक हो सकते हैं हवा के ज़रिए जो फैल सकते हैं। दूसरा उन्होंने कहा है कि होटलों में जहां क्वारंटीन रूम था, सब अलग-अलग कमरों में थे, प्रैक्टिकली वो लोग एक दूसरे के पास नहीं आए, अलग-अलग कमरों में होते हुए भी वहाँ उनमें संक्रमण फैला। इससे साबित होता है कि हवा के रास्ते ये संक्रमण फैल रहा है। उन्होंने कहा कि विश्व में लगभग तैंतीस से उनहत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनको कोविड हो रहा है, उसके जिम्मेदार हवा नहीं है, ये साबित करना मुश्किल है, फैल रहा है वो। उन्होंने एक और जो उदाहरण दिया, उन्होंने कहा कि चार दीवारी के अंदर, घर के अंदर ये ज़्यादा फैलता है क्योंकि वो हवा वहीं पर, घर के अंदर का एनवायरनमेंट, वातावरण वही रहता है, वहाँ पर हवा के ज़रिए फैल सकता है। ज़रूरी नहीं ड्रॉपलेट्स गिरे मगर हवा के ज़रिए फैलता है, और अगर आप वेंटिलेशन अच्छा हो तो इसके फैलने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो ये एक स्ट्रॉन्ग तर्क दिया उन्होंने। एक बहुत बड़ा एक स्ट्रॉन्ग वो किया कि अस्पतालों में जहां पीपीई किट पहनकर जो कर्मी हैं काम कर रहे हैं, पीपीई किट वहां पर भी फैला है कोविड, और वो पीपीई किट जो है वो डिज़ाइन की गई थी कि ये ड्रॉपलेट्स के या बूंदों के ज़रिए फैलता है, और तब भी वहां पर कोविड फैला बचाव का साधन पहनने के बावजूद, क्योंकि वो पीपीई किट हवा से फैलने वाली बीमारी के लिए डिज़ाइन नहीं की गई थी, वो पीपीई किट बूंदों से और ड्रॉपलेट्स से फैलने वाली बीमारी के लिए डिज़ाइन की गई थी। ये एक बड़ा रीज़न दिया है।
ये भी कहा है कि सार्स ऑफ टू हवा में भी पाया जा रहा है और ये तीन घंटे तक जीवित रहता है। विशेषज्ञों ने खारिज कर दिया कि ये हवा में जीवित नहीं रह सकता। एक और उन्होंने उदाहरण दिया कि SARS of two air filters और बिल्डिंग के डक में भी पाया गया, जहां सिर्फ हवा के ज़रिए ही पहुंचा जा सकता है, जहां सिर्फ हवा के ज़रिए ही ये जो है संक्रमण फैल सकता है। इसके अलावा उन्होंने पिंजरों में बंद जानवरों का उदाहरण दिया कि उन पर, उनमें भी संक्रमण पाया गया, जबकि वो पिंजरे में बंद थे, उन तक संक्रमण का पहुंचना सिर्फ हवा के ज़रिए ही संभव हो सकता है। ये भी उन्होंने बताया कि अब तक कोई भी ऐसा मजबूत तर्कसंगत आधार नहीं आया है जहां ये साबित हो सके कि ये हवा के ज़रिए नहीं फैल रहा। तो ऐसे में डॉक्टर ने कहा कि फ़िलहाल इस मामले को खारिज करना बिल्कुल गलत हो जाएगा कि हवा से नहीं फैल रहा। अगर ये रिपोर्ट, इसे सुझाए गए जो चीज़ें हैं अगर वो सही निकलती हैं तो हमारा जो अब तक का कोविड को देखने का नज़रिया है वही बदलना पड़ेगा। आपको घर में भी मास्क पहन के बैठना पड़ेगा, घर में मास्क पहन के बैठना पड़ेगा। जब कोई सिंगर एक और, जब कोई गा, गाता है, छींकता है या बोलता है, ड्रॉपलेट्स ना भी निकले तो हवा के ज़रिए संक्रमण हो सकता है, तो आपको बहुत एहतियात बरतनी पड़ेगी। फिलहाल ये शुरुआती एक रिपोर्ट आई है, इस पर किस तरह से चर्चा होती है, चूंकि रिपोर्ट अभी आई है, किस तरह से चर्चा होती है आगे, इस पर कैसे दिशा दशा बदलती है, देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। कैसा लगा आपको ये वीडियो ज़रूर बताइए, पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में।